दोस्तों, अभी भी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के इन जिलों में भारी से भारी मौसम में बदलाव और कुछ इलाकों पर बारिश तो कुछ इलाकों पर भारी से भारी कोहरा देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों शीतलहर का असर जो है कई राज्यों में शुरू हो गया, जिसमें मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर भारी ठंड की शुरुआत जो है हमें देखने को मिलेगी। अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान कैसा रहेगा मध्य प्रदेश का मौसम, आपके यहाँ पर जो है कब और कैसी जो है ठंड देखने को मिलने वाली है, तो पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव के कारण बनी प्रणालियों की वजह से अगले सप्ताह से ही मौसम काफी ज्यादा बदलाव में देखने को मिलेगा। और मौसम विभाग की माने तो मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी हिस्सों पर एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है, जिससे पश्चिमी मध्य प्रदेश और विदर्भ के बीच एक ट्रफ रेखा बन रही है। इसके साथ ही दक्षिण पश्चिम बिहार पर एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना है और मौसम विभाग ने कहा कि दोस्तों मध्य प्रदेश सहित देश के कई हिस्सों पर मध्य और पूर्वी हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश होगी। भारतीय मौसम विभाग की माने तो दोस्तों जो है बताया जा रहा है कि अगले दो दिनों के दौरान जो है भोपाल, रायसेन, राजगढ़, विदिशा, देवास, आगर, मालवा, मंदसौर, नीमच, रतलाम, शाजापुर, उज्जैन, अशोकनगर, गुना, ग्वालियर, शिवपुरी, दतिया, भिंड, मुरैना, श्योपुर कला, उमरिया, अनूपपुर, शहडोल, डिंडोरी, कटनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर, बालाघाट, नरसिंहपुर, सिवनी, मंडला, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, छतरपुर, सागर, टीकमगढ़, पन्ना, दमोह एवं निवाड़ी जिलों में कुछ स्थानों पर कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ मध्यम से हल्की बारिश तो कुछ इलाकों पर ओलावृष्टि होने की संभावना है। वहीं मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ शहर में आगामी चार से पांच दिनों के दौरान मौसम में जो है जमकर बदलाव होने की संभावना है। और मौसम विभाग के मुताबिक मिली जानकारी के मुताबिक कई जगहों पर आगामी चार दिनों में सर्दी एक बार फिर से अपना असर दिखाएगी। और मौसम विभाग के मुताबिक बताया जा रहा है कि कई स्थानों पर बारिश होगी और घने बादल छाए रहने की संभावना अगले तीन से चार दिनों के दौरान। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि कई इलाकों पर भारी ठंड का प्रकोप भी देखने को मिलने वाला है। वहीं दोस्तों बात करें आज के घर बैठो जीतो इनाम में, तो आज का सवाल है दोस्तों आपके पास कौन से कंपनी का फोन है, यानी कि Vivo, Oppo, Redmi, Realme, Nokia, Samsung या अन्य कौन से कंपनी का फोन आपके पास है, अभी हाथ में कमेंट करके जरूर बताएगा। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए आपके पास कौन से कंपनी का फोन है, यानी कि Vivo, Oppo, Redmi, Realme, Nokia, Samsung, Apple या अन्य कौन से कंपनी का फोन आपके हाथ में भी कमेंट करके जरूर बताएगा। वही दोस्तों बताया जा रहा है कि कई हिस्सों में हो सकती है बारिश और इस सप्ताह तक जो है भारी से भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। बीते दो दिनों से मध्य प्रदेश के ज्यादातर जिलों में न्यूनतम तापमान में काफी ज्यादा बढ़ोतरी हुई है और वही मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि बादल फिर से बरस सकते हैं और भोपाल सहित मध्य प्रदेश के कई जिलों में बारिश हो सकती है। सुबह मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में कोहरा छाया रहेगा तो कई जगहों पर बारिश होने का न्यूनतम तापमान में गिरावट हो सकती है और ऐसे में काफी ज्यादा ठंड पड़ेगी और पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव के कारण बनी प्रणालियों की वजह से अगले सप्ताह तक मौसम साफ रहेगा। इसके बाद तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी और मौसम विभाग के मुताबिक बताया जा रहा है कि देश के कई हिस्सों में एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है, जिससे पश्चिम एमपी यानी कि पश्चिमी मध्य प्रदेश और विदर्भ के बीच जो है काफी ज्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा ट्रफ लाइन की वजह से और मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर काफी ज्यादा जगहों पर ठंडा मौसम देखने को मिल सकता है।
वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि शाजापुर में काफी ज्यादा जगहों पर देखने को मिलेगा, कई जगहों पर बूंदाबूंदी भी होगी और अगले कुछ जगहों पर जो है काफी ज्यादा जगहों पर कई जगहों पर ओले भी गिर सकते हैं। ग्वालियर और चंबल संभाग के नीमच, मंदसौर, आगर, शाजापुर, राजगढ़ और विदिशा जिलों में भी हल्की बारिश हो सकती है और भोपाल, सागर, होशंगाबाद, जबलपुर, रीवा और शहडोल में भी काफी ज्यादा जगहों पर छोटे छोटे जो है कहीं कहीं पर छुटपुट जो है ओले गिरने की संभावना जताई जा रही है। कई जगहों पर भारी मौसम में बदलाव और तापमान में गिरावट आएगी। बादल छाए रहने के कारण तापमान में तेरह डिग्री से ऊपर पहुंच गया है। और दोस्तों बताया जा रहा है कि सबसे ज्यादा होशंगाबाद और इंदौर में न्यूनतम तापमान तेरह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है और सबसे कम न्यूनतम तापमान पचमढ़ी में सात डिग्री के आसपास रिकॉर्ड किया गया है। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि न्यूनतम तापमान जो है पचमढ़ी का सात पॉइंट चार, नौगांव का नौ डिग्री सेल्सियस, रीवा में नौ पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस, रायसेन का नौ पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस और होशंगाबाद का तेरह पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस, इंदौर की बात की जाए तो तेरह पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस और दतिया की बात की जाए तो तेरह पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस, उज्जैन में बारह पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस तापमान रहेगा। भोपाल में ग्यारह पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस, ग्वालियर में ग्यारह पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस, जबलपुर में ग्यारह पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस और साथ में इंदौर की बात की जाए तो तेरह पॉइंट जो है चार डिग्री सेल्सियस तापमान रहेगा। कड़ाके की ठंड से आंशिक राहत रहेगी और ग्वालियर, चंबल संभाग के साथ ही उज्जैन संभाग में भी कुछ हिस्सों में जो है काफी ज्यादा बारिश होने की संभावना है। मध्य प्रदेश के अधिकांश शहरों में जो है न्यूनतम तापमान में सामान्य की जो है अधिक दर्ज हुआ था, इससे कड़ाके की ठंड भी जो है मध्य प्रदेश वासियों को जो है मिली है। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि कई जगहों पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना काफी अधिक जताई जा रही है और कई जगहों पर जो है भारी से भारी जो है ओलावृष्टि भी देखने को मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, कई इलाकों पर हो रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक जो है भोपाल, रायसेन, राजगढ़, विदिशा, देवास, आगर मालवा इन जगहों पर तो जो है काफी ज्यादा जगहों पर ठंड है। तो कई इलाकों पर दोस्तों जो अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान वेदर अपडेट के मुताबिक बताया जा रहा है भारी से भारी ठंडा मौसम रहेगा। वहीं दोस्तों बात करें एक एक जिले की, यानी कि मध्य प्रदेश के सभी जिलों में जो है एक एक जिले की बात की जाए तो बताया जा रहा है कि जो है मध्य प्रदेश के सभी इलाकों पर जो है अब काफी ज्यादा जगहों पर ठंडा मौसम रहने की संभावना जताई जा रही है। और बात करें खंडवा जिले से तो तीन दिनों के दौरान जो है काफी ज्यादा बादलों की आवाजाही रहेगी और उसके बाद जो है गुरुवार शुक्रवार को थोड़ा मौसम साफ होने की संभावना भी जताई जा रही है और पूरे एक सप्ताह के दौरान काफी ठंडा और सुहाना मौसम रहेगा। देवास मध्य प्रदेश की बात की जाए तो देवास में जो है पूरे एक सप्ताह के दौरान बताया जा रहा है कि काफी ज्यादा जगहों पर ठंडा मौसम रिकॉर्ड किया जा रहा है और अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान बताया जा रहा है कि मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार को काफी ज्यादा जगहों पर छिटपुट बारिश भी देखने को मिल सकती है और काफी ठंडा सुहाना मौसम रहेगा। और अधिकतम तापमान की बात की जाए तो अगले तीन दिनों के दौरान जो है चौबीस और तेईस के करीब आ सकता है। वहीं दोस्तों राजगढ़ की बात की जाए तो राजगढ़ में पूरे एक सप्ताह के दौरान मौसम साफ सुहाना है। कई इलाकों पर जो है बारिश तो कई जगहों पर जो है अगले दो दिनों के दौरान भारी से भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। और मौसम विभाग के मुताबिक अभी भी कई इलाकों पर बारिश हो रही है राजगढ़ में और अगले आठ दिनों के दौरान काफी ठंडा और सुहाना मौसम हमें देखने को मिलने वाला है राजगढ़ मध्य प्रदेश का। वहीं दोस्तों बात करें शाजापुर की तो यहाँ पर पूरे एक सप्ताह के दौरान ठंडा सुहाना मौसम है। मंगलवार को जो है काफी ज्यादा जगहों पर छिटपुट बारिश हो सकती है और काफी ठंडा सुहाना मौसम जो है हमें देखने को मिलेगा। सीहोर की बात की जाए तो सीहोर में भी दो दिनों के दौरान छिटपुट बारिश होगी और काफी ठंडा सुहाना मौसम रहेगा। रायसेन में दोस्तों पूरे एक सप्ताह के दौरान बादल छाए रहेंगे और आने वाले मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को काफी ज्यादा इलाकों पर बताया जा रहा है कि छिटपुट के साथ अच्छी बारिश और पूरे एक सप्ताह के दौरान तेईस, चौबीस और पच्चीस के करीब तापमान रहने की संभावना है। वहीं छिंदवाड़ा की बात की जाए तो अगले तीन दिनों के दौरान छिटपुट बारिश की संभावना है, कई इलाकों पर बादल छाए रहेंगे। पूरे एक सप्ताह के दौरान काफी ज्यादा जगहों पर ठंडा सुहाना मौसम रहेगा तो कई जगहों पर भारी बादलों की आवाजाही भी देखने को मिल सकती है। वहीं इंदौर की बात की जाए तो इंदौर में पूरे एक सप्ताह के दौरान काफ़ी ज़्यादा जगहों पर छिटपुट के साथ अच्छी बारिश तो कई इलाकों पर बादल छाए रहेंगे। कई इलाकों पर बताया जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा जगहों पर तापमान में उतार चढ़ाव हमें इंदौर में जो है देखने को ज़्यादा मिलने वाले हैं। वही दोस्तों बताया जा रहा है कि इंदौर में रात के समय में भी काफ़ी ठंडा सुहाना मौसम रहता है, तेज हवाएं चलती है और काफ़ी ठंडा और सुहाना मौसम आगे भी रहने की संभावना जताई जा रही है। तो बात करें राजधानी भोपाल की तो यहाँ पर भी काफ़ी ठंडा सुहाना मौसम है। पूरे एक सप्ताह के दौरान जो है भारी बादल छाए रहेंगे, जिसमें मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को जो है छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी और पूरे एक सप्ताह के दौरान तापमान में भी उतार चढ़ाव काफ़ी देखने को मिलेगा। पूरे एक सप्ताह के दौरान ठंडा सुहाना मौसम रहेगा। कटनी की बात की जाए तो कटनी में मंगलवार, बुधवार को छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी। पूरे एक सप्ताह के दौरान ठंडा सुहाना मौसम रहेगा और पूरे एक सप्ताह के दौरान बादलों की वजह के साथ काफ़ी ठंडा सुहाना मौसम हमें देखने को मिलने वाला है। मंदसौर की बात की जाए तो अगले तीन दिनों के दौरान छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी मंदसौर में और काफ़ी ज़्यादा ठंडा मौसम रहेगा। रात के समय यहाँ पर बताया जा रहा है कि पंद्रह के करीब जो है मिनिमम तापमान चला जाता है। दोपहर के समय में भी काफ़ी ज़्यादा ठंड देखने को मिल रही है और बताया जा रहा है कि ग्वालियर में भी जो है दतिया के जैसे ही अगले दो से तीन दिनों के दौरान छिटपुट के साथ अच्छी बारिश और काफ़ी ज़्यादा जगहों पर ठंडा मौसम रिकॉर्ड किया जाने वाला है। अगले दो से चार दिनों के दौरान भारी से भारी मौसम में बदलाव भी होगा। वहीं दोस्तों बात करें भिंड की तो भिंड में चार दिनों के दौरान छिटपुट के साथ अच्छी बारिश और चार दिनों के दौरान भारी से भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। कई इलाकों पर जो है भारी मौसम में बदलाव भी देखने को मिलेगा। तीन से चार दिनों के दौरान दोस्तों जो है तापमान भी तेईस, चौबीस और पच्चीस, छब्बीस के करीब रहेगा और कई इलाकों पर भारी से भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। वहीं दोस्तों बात करें छतरपुर की तो अगले तीन दिनों के दौरान छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी। कई इलाकों पर भारी से भारी ठंडा मौसम रहेगा तो कई इलाकों पर जो है छिटपुट के साथ भारी मौसम में बदलाव भी देखने को मिलेगा। और बताया जा रहा है कि बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार को मौसम जो है काफ़ी ज़्यादा सुहावना और बादलों की आवाजाही काफ़ी अधिक रहेगी और पूरे आठ से नौ दिनों के दौरान जो है ठंडा मौसम रिकॉर्ड किया जाने वाला है। और रात के समय यहाँ पर चौदह के करीब तापमान जाएगा और दिन के समय में भी जो है लगभग बीस पच्चीस के बीच में ही तापमान रहने की संभावना जताई जा रही है। और मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर जो है अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान हमें काफ़ी ज़्यादा जगहों पर ठंडा सुहाना मौसम देखने को मिलने वाला है। खास करके बताया जा रहा है कि दोस्तों भोपाल में जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर ठंडा मौसम रिकॉर्ड किया जा रहा है और मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश के जो है रायसेन, भोपाल, राजगढ़, विदिशा, देवास, आगरमालवा, मंदसौर, नीमच, रतलाम, शाजापुर, उज्जैन, अशोकनगर, गुना, ग्वालियर, शिवपुरी, दतिया, भिंड, मुरैना, श्योपुर कला, उमरिया, अनूपपुर, शहडोल, डिंडोरी, कटनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर, बालाघाट, नरसिंहपुर, सिवनी, मंडला, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, छतरपुर, सागर, टीकमगढ़, पन्ना, दमोह और निवाड़ी जिलों में कुछ स्थानों पर कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ मध्यम से हल्की ओलावृष्टि की संभावना, कई जगहों पर भारी से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। तो ये था आज का मौसम सिस्टम। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।